आज बात करेंगे effects of micromanagement and micromanaging on the team. ये बहुत ऑब्वियस है, अगर आपके Team का कोई एक मेंबर या multiple team members micro manage हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये बात र्यूमर्स बन के या गॉसिप्स बन के कहीं ना कहीं लोगों की विस्पर का हिस्सा बन जाएगा। जब लोग आपस में बात करना शुरू करेंगे तो manager की बात जरूर निकलेगी कि manager हमें बहुत माइक्रो मैनेज करते हैं। अगर किसी एक बंदे का, अगर किसी दो बंदों का या तीन बंदों का एक दुश्मन कॉमन है तो समझ लीजिए वो तीनों दोस्त बनेंगे। अगर आपकी Team में पांच लोग हैं, mister A, mister B, mister C, उन तीनों का एक बॉस दुश्मन है तो समझ लीजिए mister A, mister B, mister C आपस में दोस्त हैं। उनकी दोस्ती कोई ऑनेस्टी या दोस्ती कोई पर्पसफुल दोस्ती नहीं होगी, उनकी दोस्ती गीबत वाली दोस्ती होगी, क्योंकि इन तीनों को एक वजह मिल गई कि बॉस जो है हमारे वो माइक्रो manager है। वो बात करेंगे, वो गॉसिप्स करेंगे। कभी-कभी माइक्रो manager अच्छी बात भी करते होंगे, लेकिन अब, अब आप गॉसिप का हिस्सा बन चुके हैं तो आप पे बार-बार गॉसिप होगी जनाब अली। तो आइए बात करते हैं micromanagement के Team पे क्या असरात पड़ते हैं। I feel scrutinized. My boss doesn't trust me. I don't feel entitled to make decisions. I must be a bad worker. I spend significant amount of my time reporting what I do instead of doing what I should. इस तरह की कॉन्वर्सेशन आपकी Team में स्टार्ट हो जाती है। पहली कॉन्वर्सेशन की बात करते हैं, I feel I am too much scrutinized. मतलब मैं, मुझे ऐसा फील होता है मैं जो भी काम करता हूं मेरी छानबीन बहुत ज्यादा होती है, मुझसे अकाउंटेबिलिटी के सवालात बहुत ज्यादा किए जाते हैं, मुझे बार-बार ये कहा जाता है मुझे डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करो, मुझे एविडेंसेस प्रोवाइड करो, मुझे प्रूफ्स दो, मुझे वो कागजात लेकर आओ, मेरे पास पर्चे लेकर आओ कि क्या काम किया जा रहा है, क्या टास्क दिए गए थे, और हर घंटे की रिपोर्ट चाहिए because I am feeling like this. Is it literally a right behavior of the job? I think this is one of the worst case of a micromanagement. अगर आपके साथ ऐसा कहीं ऑर्गेनाइजेशन में हो रहा है तो समझ लीजिए it's indirect message to a goodbye.
बात करते हैं दूसरी पॉइंट पे। I don't feel entitled to make my decision. मुझे इंटाइटलमेंट फील ही नहीं होती, मुझे अपनापन फील नहीं होता, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मेरे बॉस मुझ पर Trust नहीं करते और मुझे अपनायत ही फील नहीं होती क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मैं सही फैसले नहीं कर पा रहा, मेरा बॉस मुझे फैसले करने नहीं देता because वो मुझ पर Trust नहीं करता। Trust क्यों नहीं करता? या तो बॉस की तरफ से प्रॉब्लम है, या फिर मैंने कोई ऐसी बात कह दी, या मेरी कोई परफॉर्मेंस के ऐसे इश्यूज हैं जो manager मेरे साथ बैठ के म्यूचुअली डिस्कस नहीं कर रहा, उसने अपने दिमाग के अंदर मेरे बारे में एक परसेप्शन डेवलप कर दी है, उसके दिमाग में खाका तैयार हो गया है कि मैं एक अच्छा परफॉर्मर नहीं हूं, that's why उसने मेरे पास से डिसीजन मेकिंग का पावर छीन लिया है। जब डिसीजन मेकिंग का पावर छीन लिया जाता है तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरे बॉस मुझ पर Trust नहीं करते। जहां पर Trust है ही नहीं वहां पर रिलेशनशिप कैसे होगा, और जहां पर रिलेशनशिप ही नहीं है वहां पर काम करने में कैसे मजा आएगा। आइए जी बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री पे। I must be a bad worker. Scrutinize करना, मुझसे डिसीजन पावर ले लेना, मुझ पे Trust ना करना, मुझे ये फील करवाता है कि शायद मैं एक बैड एम्प्लॉय हूं, मैं बैड परफॉर्मर हूं, मैं वर्स्ट परफॉर्मर हूं, मुझसे कोई काम नहीं होता। शुरू शुरू में जब मैं हायर किया गया था तो मुझे ऐसा लगता था कि मैं सुपरस्टार हूं इस जगह का, लेकिन बाद में रियलाइज करवाया गया सुपरस्टार तो दूर की बात, मैं तो इस कंपनी का विलन तक नहीं हूं, उससे भी गैर गुजरा हूं। ऐसी फीलिंग्स हो जाती हैं प्रोड्यूस जब आपका manager आपको ओवर, आपको ज्यादा स्क्रूटनाइज करने लगे, माइक्रो मैनेज करने लगे। आप हकीकत में बैड वर्कर होते नहीं है, बस एक आपका बॉस आपके दिमाग में, वो अपने दिमाग में एक परसेप्शन डेवलप कर देता है। बात करते हैं पॉइंट नंबर फोर पे। I spend a significant amount of my time reporting what I do instead of doing what I should. मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपना पूरा टाइम, अपना पूरा टाइम रिपोर्टिंग करने में लगा रहा हूं रादर देन जो मुझे सही, बेहतर, अच्छा काम करना चाहिए, क्रिएटिव काम करना चाहिए, उस काम में मेरा टाइम नहीं लग रहा, क्योंकि मुझसे बार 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 हर घंटे, हर दो घंटे, हर तीन घंटे में सिर्फ रिपोर्ट्स ही मांगी जा रही हैं। क्या मैं एक रिपोर्टिंग manager हूं? क्या वाकई मैं अपनी जॉब के साथ जस्टिफाई भी कर पा रहा हूं या नहीं? If I'm not justifying with my job, I feel distress, I feel disrespectful. And this disrespectful, this disrespectfulness gives me a toxic mindset जो मुझे काम करने से अलहदा करता है। और मैं ये समझता हूं कि मैं वाकई एक बुरा एम्प्लॉई हूं, हालांकि ऐसा नहीं होता।
अब फ्रेमवर्क को समराइज करते हैं, then we'll move to another chapter as well. Effects of micromanagement on your team is basically nothing, a framework which is provided by the Gartner. Effects of micromanagement on a team is the lack of trust by a manager, lack of engagement by a manager with employees. I'll just do what I asked to do. मैं सिर्फ वही काम करता हूँ जो मुझसे पूछा जाता है। मैं नया काम कर नहीं सकता, नया काम पूछ नहीं सकता, नया काम की इनिशिएटिव्स नहीं ले सकता। LowerProductivity, और मेरे काम की जो Productivity है बिल्कुल कम है, इनपुट बहुत ज़्यादा है, मेरे काम का आउटपुट बहुत कम है, मेरी Productivity बिल्कुल लो हो चुकी है। I am not willing to make a decision, और अब मेरा दिल भी नहीं करता कि मैं कोई फैसला करूं। हाई टर्नओवर रेट्स, और उस ऑर्गेनाइजेशन में लोगों का आना जाना लगा रहता है और बहुत सारे लोग छोड़ के चले जाते हैं because of this toxic culture. और ऐसे काम करने से लोग डिप्रेस हो जाते हैं, जो ठहर जाते हैं, जो, जो ऑर्गेनाइजेशन में स्टे कर जाते हैं वो डिप्रेस हो जाते हैं, Stress लेवल बढ़ जाता है और लोअर सेल्फ स्टीम हो जाती है, और लोगों का अपने आप पे जो, अ, विश्वास है, कॉन्फिडेंस है, वो बहुत ही कम हो जाता है। ये है effects of micromanagement on the team, and I think this is one of the worst case scenario जब ये सारी बातें एक एम्प्लॉय आपका फील करना शुरू कर दे। I trust you, you will be doing the flip side of the micromanagement ताकि आप अपनी कंपनी का और डिपार्टमेंट का माहौल बेहतर कर सकें। मिलते हैं अगले हफ्ते एक नए वीडियो के साथ।